बीते दिनों राहूल गांधी एक मुकदमे में सुल्टानपूर केम्पी अमेले कोट में बयान दर्च कराने आये दिली वापस लोटते समय विगुपतार गंज कस्बे के विधायक नगर में अचानक मोची चैतराम के दुकान पर रुके उन्होंने मोची से जूता बनाने की विधी के बारे में पुचा और उनके साथ कोल्डरिंग की थोड़ी दिर की बाच्वी थी और आगे फिर चले गए शनिवार को उन्होंने दिल्ली से अपनी टीम भेज कर मोची को जूता बनाने की मशीन भेज दी जी हाँ अब राहुल गांधी ने एक बार फिर से मोची दुकान की एक उधारन को पेश किया राहुल गांधी जो इस मोची से मिलकर दिल्ली रवाना हुए थे उस मोची ने कहा था कि उसके आर्थे की स्तिती सही नहीं है इसके बाद अब राहूल गांधी ने उसे जूते बनाने वाली मशीन भीज दी बदले में मूची चैतराम ने भी राहूल गांधी को रिटर्न गिफ्ट दिया है मूची ने रिटर्न गिफ्ट में चमड़े के दो जूते भीजबाई शनिवार को मूची चैतराम के बास दिन में करेबी 11 बजे फोन आया कि आपको राहुल ने जूता बनाने की मशीन भीजवाई है चैतराम ने बताया है कि उन्होंने जो जूते भेज़े हैं वे काले रंग के चमड़े के 9 और 10 नंबर के हैं मशीन चलाने के बारे में जानकारी देने के बार टीम वापस लखनो लोट गई शुकरबार को जिला नयाले के MPML कोच में अपना बयान दर्ज कराकर वापस लोटे राहुल गांधी अचानक गुपतार गंज कस्बे के वधायक चौराहा पर रुके थे गाड़ी सुतर कर च्वैतरा मूची की गुम्टी में पहुंचे जहां उन्होंने जूता कैसे बनाया और सिला जाता है और इसे कितना फाइदा होता है इसके बारे में रामचेट से बाचीट की फिर वो वहां से पुरवांचल एक्सप्रेस वे के रस्ते वापस लखनों के लिए रवाना हुए दुकान पर राहुल गांदी के रुखने के बाद से रामचेट चर्चा में आगे लोग उनके पास पहुंचकर राहुल गांदी से वे गुपतगू के बारे में जानकारी करते रहे राहुल गांधी के जवाने के बाद मुची ने बताये कि अचानक मेरे पास राहुल गांधी के आने से बहुत खुशे मिली है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24